नमस्कार स्वागत आपका बात करेंगे प्रिज्मक्स ग्लोबल वेंचर लिमिटेड इस्टोक 4.87 पे ट्रेड कर रहा है इस वीडियो में हम जानेंगे कि हमें क्या इस्टोक को खरीदना है अगर खरीदना है तो किस प्राइस पर लोंग टरम के लिए या सोल टरम के लिए हमे इस्टोक को कंसेडर नहीं कर सकते हैं उसके बाद नेक्स आता है कि कम्पनी के रिजल्ट कैसी हैं तो यहाँ पे एगर रिजल्ट देखे हैं पिछले 4 साल के तो 4 साल में जो कंपनी की सेल्ट है वो कंटिनी हो और याप देख पहले 30 थी फिर 32 पिर 7 और 8 तो यहाँ पे पर कंपनी की साल तो कम यहाँ थु तो इसी सेल्स बढ़ी है तो कंपनी की सेल्स है वह बिलकुल भी नहीं है और कंटीनू कम होती जा रही है उसके बाद बात करते हैं प्रोफिट की तो अगर आप देखोगे यहां पर तो यहां पर ओपरेटिंग प्रोफिट मार्जिन और टेक्स ने भी बहुत कुछ काम किया है तो इस हिसाब से हम देख सकते हैं कंपनी की सेल्स है वह कम हुई है लेकिन प्रोफिट बढ़ा है क्योंकि अगर आप देखोगे यहां पर तो सबसेंपोर्टेंट वात है वह ओपर प्रोफिट मार्जिन तो ओपियम परसेंटेज यहां पर बढ़ा है इसलिए कंपनी का जो नेट प्रोफिट है वह भी बढ़ा है बागी सेल्स कम हुई है तो यह काफी चिंता का विसे रिजव आप देखोगे अच्छा कासा रिजव और बोरोंग कंपनी को पर नहीं है तो कि bandwidth कि कमपनी Cast के कंपनी का प्लेट है की नहीं तो इसके लिए अपको आपको क्या करना यहां पर आपको जाना है सेवोंडेंग पेटन में नॉर्मल यहां पर नीचे परमोटर प्लेज होल्डिंग दिखाता है लेकिन कई वार यहां पर इन्फोर्मेशन रोंग रहती है तो इसके लिए आपको बिल्कुल एवरो की निसान पर क्लिक करना है और यहां पर जैसे आप देखोगे तो यह नीचे से तीन नंबर पॉइंट है इसके इंदर और नंबर दो बैलेंश इट कोई खास नहीं है कंपनिश बिल्कुल कम हो रहे प्रोफित बड़ा है लेकिन अगर सेल्स किसी भी कंपनी के कम हो रहे तो वो प्रोफिट ज्यादा तक बढ़ नहीं पाएगा यह आपको पता है प्रमोटर होल्डिंग नहीं है तो आप इस इस इस्टो को लोंग टाइम के लिए तो बिल्कुल भी कंसेडर नहीं कर सकते और सोड टाइम के लिए भी आपको कोई इस्टो में अगर अच्छा रिजल्ट आता है तभी आप इस्टो के बारे में सोचे थैंक्यू कीप सपोर्टिंग